अब अपन पढ़ेंगे dual behaviour of matter and Heisenberg uncertainty principle. Now ये जो पार्ट है, अगर तुम एग्जाम के हिसाब से देख रहे हो तो बहुत आसान है, ठीक है। दो इक्वेशंस हैं जो सब बता देंगे, सारे सवाल कर लोगे, सवाल ज़्यादा टफ हो भी नहीं सकते because this part could actually be very very complicated, ठीक है। And your paper setters you know know that कि चलो भाई इतना टफ नहीं हो सकता, चीज़ें सिंपल पूछते हैं, सवाल सिंपल है। But I think if you love science, ठीक है, and if you really want to understand it, ठीक है, you should look beyond just these numbers and exams. तो इसको अपन डिटेल में समझेंगे, ठीक है। थोड़ी मेहनत लगेगी और टाइम लग सकता है। जैसे मैंने जब पहली बार पढ़ा था, मुझे पढ़ने के पढ़ा बहुत कम समझ में आया, बाद में पढ़ा थोड़ा और समझ में आया, ठीक है। फिर कुछ समय बाद यू नो कुछ टाइम जाके चीज़ें ग्रास्प हुई, लेकिन अगर स्टार्टिंग से ही नहीं समझोगे तो आगे समझ में नहीं आने वाला। तो अगर ये वीडियो पूरा देखो, जो मैं बोल रहा हूँ वो सुनो, समझने की जितनी कोशिश कर सकते हो करो, समझ में आ गया तो this will you know open your gates for new dimension in science. If you are in 11th and 12th, मतलब तुम एक अलग डायरेक्शन में चले जाओगे Science में, trust me, you will never come back. मतलब यहाँ से स्टार्ट हो सकता है you know your love for science, ठीक है। सो समझो इसको, ठीक है। And ultimately we will see how deep this equation goes, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट हमारी ज़िंदगी में किस तरीके से सब जगह है, ठीक है, बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। सो अपन पढ़ेंगे, ठीक है, और समझ बताऊंगा कितना समझना ज़रूरी है, बट आई विल सजेस्ट इस वीडियो को अच्छे से देखो, समझने की कोशिश करो। मैं बोल चुका हूँ, एक बार पूरा पढ़ो, ठीक है, पूरा जो बता रहा हूँ उसको समझ समझो। NCERT तो बहुत कुछ नहीं लगेगी, आसान पढ़ोगे सब समझ में आएगा, सारे सवाल हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। हो सकता है तुम्हें कुछ पार्ट समझ में ना आए, बट अगर दिमाग में भी थोड़ा बहुत जाएगा ना तो आई विल कंसीडर कि मेरा काम हो गया and you have done your good too, ठीक है। सो अपन चालू करेंगे चैप्टर, ध्यान से सुनते जाओ, सब कुछ सब समझ में आएगा, कुछ शायद ना आए, आई होप कि आ जाए, बट एटलीस्ट देखो ध्यान से। तो अपन चालू करेंगे, ठीक है। डुअल बिहेवियर ऑफ particle क्या होता है, स्टार्ट करते हैं। डुअल बिहेवियर ऑफ मैटर, जैसा नेम सजेस्ट कर रहा है, we are talking about matter, but उसका कुछ दूसरा नेचर, dual nature, दो नेचर, ठीक है। तो दो कुछ नेचर हैं। पहला तो, तो पता अपन particle, particle की बात करते हैं, particle सब पढ़ा है, ठीक है। We can talk about its size, its momentum, everything अपन प्रॉपरली बात कर सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। Then there is another part called waves. तो जो dual नेचर की बात कर रहे हैं वो वेव्स की बात कर रहे हैं कि particle wave कैसे हो सकता है। जैसे तुम अभी तक, अगर तुमने ये सब नहीं पढ़ा है और you have just enter into class 11, तुमने अभी तक चीज़ों को दो तरीके से देखा होगा। एक वेव्स होती हैं, you know, जैसे you know, पानी में वेव्स हैं, वेव्स एक पैटर्न है, ठीक है, वो वेव होती है। फिर तुमसे बोलता है particle, तुमसे बोलता है कि सपोज ये पेन, तो बोलता है ये पेन है, तुम क्या बोल सकता है ये वो वेव, क्या बोल सकता है पेन ये वेव है, या कोई भी चीज़ छोटे particle तुम बोल सकते हो कि वेव है, ऐसी बात ही नहीं करते, एक अलग चीज़ें समझते हैं। लेकिन de Broglie अपन देखेंगे, ठीक है, he will suggest कि particles जैसे इलेक्ट्रॉन्स वगैरह, इलेक्ट्रॉन हर चीज़, हर particle अल्टीमेटली particle भी होता है, जो particle मतलब particle नेचर शो करता है और wave नेचर भी शो करता है। कैसे, ठीक है, वो अपन देखेंगे। This has now been, now क्या मतलब बहुत पहले been prove, yes experimentally this is correct. वही एक्सपेरिमेंट भी अपन समझने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कि yes even particle can have wave nature. तो फाइट चालू हो जाएगी। जैसे याद है सबसे, सबसे पहले तो एक्चुअली, लाइट को particle मानते थे, सबसे पहले लाइट को, जैसे लाइट को मानते टकराई, you know, किसी ऑब्जेक्ट पर रिफ्लेक्ट हो गई, फिर लाइट को वेव मानने लगे। फिर अभी देखा अपन ने Planck, sorry photo electric effect, light particle भी है और लाइट वेव भी है। तो वहीं उसी हंच से एक्चुअली चालू हुआ। मतलब de Broglie ने एक्चुअली यही लॉजिक दिया था कि देखो अगर लाइट एक वेव, जिसको अपन वेव मानते थे, कभी particle है कभी वेव है, तो particle ऐसा नहीं क्यों नहीं हो सकता कि कभी particle है कभी वेव है, मान लेते हैं ऐसा है। ऐसा मान के उसने इक्वेशन निकाली, अपन देखेंगे क्या उस इक्वेशन को, मतलब दैट और that is based on a hunch kind of, ठीक है। वो जो इक्वेशन आई, और अगर वेव की बात कर रहे हैं तो वेवलेंथ की बात करेंगे तो वो particle की वेवलेंथ बताएगा, और अगर अपन ने एक्सपेरिमेंट से प्रूफ कर दिया कि वेवलेंथ जो वो बोल रहा है वही एक्चुअली आ रही है, मतलब मान लेंगे जो बोल रहा है वो सही है। मतलब अपन जो सोचते आ रहे थे मतलब बहुत पहले से कि आ, पार्टी वेव अलग है, particle अलग चीज़ें, नहीं, वो सेम चीज़ें होती हैं। हमें दिखती थी अलग अलग, हम सोचते थे अलग अलग कि वो वेव अलग है particle अलग है, no, practically this two are one and the same thing. कभी मैं particle नेचर समझ में आता है, कभी वेव नेचर दिखता है, कभी दोनों हो सकता है। समझ में आ रहा है? सो, अपन देखेंगे de Broglie after confirmation of the dual behaviour of light, मैंने बताया प्लैंक्स का, सॉरी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में कंफर्म हो गया, ठीक है, कि लाइट कभी particle है, लाइट कभी वेव है। De Broglie scientist hypothesized that if wave can behave as particle, maybe particle could also behave as wave.
मतलब सोचा उसने ऐसा हो सकता है, अगर उसने ऐसा हो सक, हो सकता है तो अपन क्या बोल सकते हैं, लेकिन बिना मैथ्स के नहीं, हवा में बोलने से क्या होता है, मैथमेटिकली प्रूफ चीज़ें लिखनी पड़ेंगी और फिर मैथमेटिकली उसको अल्टीमेटली प्रूफ करना पड़ेगा, वो सब जो डेटा आएगा। सो मैथमेटिकली उसने बोला, अच्छा पार्ट अपन लाइट की एनर्जी की बात करते हैं तो energy H C by lambda बोलते हैं, ठीक है, एच सी बाई लैम्डा। अच्छा ये वेव के लिए हो गया। E is equal E by C बोल सकता हूँ मैं, एच बाई लैम्डा बोल सक-, सी को नीचे लेके आ गए, देखो ये जो सी है इस सी को अपन नीचे लेके आ गए, ठीक है, तो ई बाई सी बन गया एच बाई लैम्डा। मोमेंटम बोल सकते हैं, क्यों ई बाई सी, उसने बोला actually this is units of momentum, तो उसने बोला अगर ये मोमेंटम है तो एच बाई लैम्डा शायद किसी भी वेव का, वेव की बात कर रहे हैं, वेव का मोमेंटम होता होगा, मतलब वेव का जो particle नेचर, मोमेंटम particle के लिए बात करते हैं, तो मतलब वेव का अगर जो particle नेचर है उसका मोमेंटम एच बाई लैम्डा से निकाल सकते हैं। समझ में आया? अब ये ना वेव के लिए लिखा ये भाई वेव के लिए ई बाई सी मोमेंटम हो गया is equal to H by lambda, तो अपना एच बाई लैम्डा किसी भी वेव के लिए अपन मोमेंटम निकाल सकते हैं। अच्छा, तो momentum of E M wave H by lambda हो गया। समझ में आया? उसने बोला मैथमेटिकल अल्टीमेटली एक्सपेरिमेंट अल्टीमेटली सब पता पड़ा कि यहाँ सब सही है। उसने सोचा कि अपन बोल सकते हैं भाई एच बाई लैम्डा को momentum of the wave, therefore momentum of a particle is equal to, uh, since a momentum of a particle is mv and if it also has a wave nature, मतलब वो क्या बोल रहा है, एक particle है उसका मोमेंटम m into v होता है, ठीक है। अब अपन निकालते हैं, अगर particle नेचर है तो मोमेंटम m into v से बोलेंगे। अब अगर wave नेचर है तो हम देख रहे हैं कि अपन वेव के लिए मोमेंटम बोल सकते हैं h by लैम्डा से। तो अगर wave नेचर है तो वही momentum m into v h by lambda होना चाहिए, जहां जो लैम्डा है वो डी ब्रॉगलीज वेवलेंथ होनी चाहिए। मैं लिख देता हूं, सबको समझाता हूं। M is equal to mass of particle, v is equal to speed of the particle, तभी मोमेंटम है। लैम्डा इज वेवलेंथ, ये इंपॉर्टेंट चीज है, associated to its wave nature. अब तुम बोलोगे सर ये particle का लैम्डा कहां से आ गया, ठीक है, वही समझने वाले हैं यहीं से। अब आगे अल्टीमेटली सब कुछ वही है कि particle जस्ट particle नहीं है, कभी particle है और कभी वेव है। अभी पढ़ा था अपन ने, लाइट कभी लाइट है कभी particle नेचर है, है कि नहीं, पैकेट्स थे एनर्जी के। अब बोल रहे हैं पैकेट मतलब सॉरी particle, कभी पार्टिकल्स हैं और कभी उनका वेव नेचर है, दोनों one and the same thing है। अब अगर तुम किसी particle का वेवलेंथ की बात कर रहे हो तो भाई सॉरी particle के वेव नेचर की बात कर रहे हो तो वेवलेंथ की तो बोलना ही पड़ेगा, जब तक वेवलेंथ नहीं बोलोगे तो किस बात की वेव। तो ये de Broglie बोल रहा है particle का मोमेंटम बोल सकते हैं अपन m into we से।
और वेव का जो मोमेंटम होता है एच बाई लैम्डा होता है। तो अगर अपन वही चीज यूज कर लें particle के लिए, तो particle का अगर पार्टिक, अ, वेव नेचर है तो वेव नेचर में उसका मोमेंटम हो गया एच बाई लैम्डा, और वही momentum particle M into V, same चीज है। तो M into V must be equal to H by lambda. This is called very famous de Broglie's equation. ठीक है, तो इस इक्वेशन को यूज करना तो बहुत आसान है, सवाल करेंगे, सवाल बहुत आसान होंगे, that is not the problem. मैंने इतना कुछ बताया ना तुम लोगों को, तुम्हें ये समझना है, तुम्हें समझ मतलब समझना भी नहीं है, तुम्हें याद करना था। एम इंटू वी होता है एच बाई लैम्डा, मतलब इस इक्वेशन से अपन किसी भी particle जिसका मास है कुछ, जिसका स्पीड है, उसकी वेवलेंथ निकाल सकते हैं। मैं समझा रहा हूँ कैसा क्यों सोच रहा है वो, समझ में आया क्या लॉजिक देके उसने बोला कि M V H by lambda होना चाहिए। यहाँ से अपन लैम्डा निकाल लेंगे, लेकिन अभी एक हंच है, अपन ने ये सोचा है कि ऐसा कुछ अगर होगा ऐसा तो ऐसा लैम्डा लिखना चाहिए। अगर एक्सपेरिमेंट कर दिया और ये प्रूफ हो गया कि लैम्डा ऐसा ही आ रहा है इलेक्ट्रॉन का, आप बोलोगे इलेक्ट्रॉन का लैम्डा कैसे आएगा, अपन देखेंगे कि इलेक्ट्रॉन का अगर लैम्डा निकाला तो कैसे निकालेंगे देखेंगे, वो आएगा समझ में। अगर निकाला वो सेम आ गया इस इक्वेशन, मतलब ये इक्वेशन सही है। ये अपन करने वाले हैं, सवाल करेंगे, हो गया ये, मतलब पढ़ने वाला पार्ट तुम्हारा इतना था, M V is equal to H by lambda, ये तुम्हारे कोर्स में लैम्डा निकालना, बस लैम्डा ये समझ में आना चाहिए, ये वेव लेंथ है particle के वेव नेचर की। सवाल आते हैं कर लेंगे, लेकिन सवाल समझना करना तो आसान है, बस सवाल कराऊँगा, अपन ये समझेंगे जरा कि जो लैम्डा है एक्सपेरिमेंटली प्रूफ कैसे हुआ कि ये इक्वेशन सही है, वो एक्सपेरिमेंट कैसा था, ठीक है, तो वो अपन समझते हैं। But this is de Broglie's equations, सवाल बाद में करेंगे, पहले समझते हैं। Let us prove that this equation is right. अपन देखेंगे the proof for de Broglie's equation, ठीक है। सो उसको समझने से, समझने के लिए पहले थोड़ा सा वेव की प्रॉपर्टी समझनी पड़ेगी। हमें ये प्रूफ करना ना कि particle वेव है, तो पहले समझ तो लें वेव पता कैसे पड़ता है कोई चीज़ वेव है कि नहीं, ठीक है। तो तुम बोलोगे दिखती है, दिखने से काम नहीं चलता है, ठीक है, या दिखना तो कुछ है ही नहीं। सो दिखना कुछ नहीं, मतलब अल्टीमेटली वेव नहीं दिखेगी इलेक्ट्रॉन की, बट रिजल्ट दिखेगा, वो देखेंगे। सो अपन को क्या करना है, अपन को प्रूफ करना है ये कि वेव है, तो उससे पहले पता पड़ना, थोड़ी वेव की एक प्रॉपर्टी देखनी पड़ेगी जिसको बोलते हैं इंटरफेरेंस पैटर्न, ठीक है। वेव की डिफ्लेक्शन प्रॉपर्टी से भी देख सकते हैं, बट वो अपन को यहाँ नहीं करना है, अपन सिंपलर चूज कर रहे हैं इंटरफेरेंस पैटर्न, ठीक है। सो इंटरफेरेंस पैटर्न क्या होता है, अब अगर तुम 12th में हो तो 11th में पढ़ चुके हो, एंड I am मतलब, uh, मोस्ट प्रोबेबली होप, मतलब होपिंग that तुम्हें समझ में आ गया होगा इंटरफेरेंस पैटर्न कैसे बनता है। बट मुझे पता है काफ़ी बच्चे कभी नहीं समझ पाते, वो फॉर्मूले रट लेते, सवाल करते जाते हैं, ठीक है, हो भी जाते हैं सवाल, बट समझ में कभी नहीं आता वो बना कैसे पैटर्न। तो अपन समझेंगे वो पैटर्न को, ठीक है, वो पैटर्न क्या होता है और कैसे बनता है, एक बार वो समझ लेंगे, फिर देखेंगे इलेक्ट्रॉन के साथ भी वही पैटर्न बनता है, प्रूफ हो गया कि वो वेव है। सो इंटरफेरेंस पैटर्न अपन समझते हैं, ठीक है। सो अपन The property of a wave is to show the pattern of interference and diffraction. Diffraction भी शो करता है वेव, ठीक है, अभी यहाँ बात नहीं करना, यहाँ इंटरफेरेंस की बात करेंगे अपन। Now let us consider light and double slit experiment. तो अपन सेटअप देख रहे हैं कि कैसे प्रूफ होता है लाइट वेव है, ठीक है। सो लेट अस कंसीडर कोई भी चीज़ वेव है, तो light, let us consider light and double slit experiment. तो देखो सेटअप देखो, ये अपना सोर्स हो गया, मतलब यहाँ से लाइट आएगी, ठीक है, source of light of a particular wavelength. Experiment समझने के लिए अपन एक वेवलेंथ की लाइट लेते हैं, ठीक है, जिसमें से एक ही सोडियम लैम्प ले सकते हैं, एडी एक ही पर्टिकुलर वेवलेंथ निकलेगी। अलग अलग वेवलेंथ तो पैटर्न दिखेगा नहीं, बनेगा तो बट दिखेगा नहीं, हमें समझ में नहीं आएगा। तो अपन को समझने के लिए अपन वो पैटर्न बनाना चाहते हैं जो दिखे अपन को, समझ पाए उसको। तो अपन लाइट का सोर्स लेते हैं, ले सकते हैं इजीली, जिसमें से एक ही पर्टिकुलर वेवलेंथ की लाइट निकले, ठीक है। नाउ उसके बाद सामने एक शीट लगा देंगे, दो स्लिट होंगे, उसके पीछे ऑब्जर्वेशन करेंगे, जो ऑब्जर्वेशन स्क्रीन होगी। देखो बना देता हूँ मैं कैसे, बीच में डार्क है तो पीछे स्क्रीन बना रहा हूँ पहले। दिस इज ऑब्जर्वेशन स्क्रीन, बीच में एक स्लिट लगा दिया और उस शीट में दो स्लिट कर दिए, ठीक है। दीज आर टू स्लिट्स, ठीक है, slit number one, slit number two. मतलब मैं होल्स बोलूँगा क्योंकि साइड से ना वो होल्स बोलना समझ में आएगा, ठीक है। तो मैं अपन देखेंगे इसको, this is a sheet with two slits, this are two slits, ठीक है, एंड अल्टीमेटली होल्स ही हैं, मतलब नेट इस तरीके इलोंगेटेड जिसमें से लाइट पास होगी। तो दिस इज दिस सेटअप, मतलब इतना सिंपल सेटअप करके we can prove that light is a wave. Source of light but एक वेवलेंथ की होनी चाहिए। सामने एक शीट लगाई है जिसमें दो स्लिट्स हैं, पीछे ऑब्जर्वेशन स्क्रीन है, यहाँ डार्क है, अंधेरा है, ठीक है, कुछ और नहीं दिखना चाहिए, सिर्फ ये जो होगा वही देखेंगे और यहाँ पर ऑब्जर्व करेंगे। अब इसको मैं हर बार ऐसे बनाऊँगा नहीं, दिखेगा नहीं, ठीक है, इसको अपन साइड से देखेंगे। कैसे देखेंगे देखो, अभी अपन समझाते हैं। देखो सोर्स ऑफ लाइट ऑन कर देते हैं, चालू कर देते हैं अपन। सोर्स ऑफ अपना लाइट विथ पर्टिकुलर वेवलेंथ, बार बार बोल रहा हूँ, ठीक है, पर्टिकुलर वेवलेंथ होना चाहिए। ये अपना साइड से बना रहा हूँ मैं, दो स्लिट्स हैं, कई बार मैं होल्स बोल दूँगा, ठीक है। सो ये दो स्लिट्स हैं, sheet with two slits, side से देख रहे हैं अपन, समझ में आ रहा है, ठीक है, वैसा नहीं है, बता चुका हूँ कैसा दिखेगा। और पीछे अपना ऑब्जर्वेशन स्क्रीन है, तो ये सेटअप है अपना, ठीक है। अपन सोर्स ऑफ लाइट चालू कर देते हैं, तो देखते हैं क्या होता है। अब तुमने अगर कभी वेव नहीं पढ़ा मतलब ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है। तुम्हारे दिमाग में क्या रहेगा कि अगर तुम दो स्लिट्स के आगे दो एक शीट लगाओ, उसमें दो स्लिट कर दो या दो होल कर दो, होल मान लो, होल कर दो, और मैं बल्ब जला दूं, तुम क्या उम्मीद करोगे? इस होल के पीछे थोड़ा लाइट आएगा, इस होल के पीछे थोड़ा लाइट आएगा और साइड से डिम होता जाएगा, यही उम्मीद करोगे। इसमें से भी यही उम्मीद करना चाहिए। अगर अपन लाइट चालू कर दें पर्टिकुलर वेवलेंथ का, तो थोड़ा सा लाइट का इंटेंसिटी यहाँ आना चाहिए, थोड़ा सा यहाँ आना चाहिए, फिर कम होता जाना चाहिए, दैट्स इट, है ना। But no, this is not is observed. What is observed is this pattern. ये, ये कैसे बन गया? मतलब तुम सोचो, ऐसा अगर तुम सिर्फ मान लो बल्ब के साथ ऐसा हो रहा है, तुम कर सकते हो, लेकिन बल्ब के साथ दिक्कत क्या है, तुम जो नॉर्मल बल्ब जला रहे हो उसमें बहुत, बहुत सारी लाइट निकलती है अलग अलग वेवलेंथ की, तो पैटर्न सेम हो जाता है, एक प्रॉपर मतलब दिखेगा नहीं। लेकिन अगर तुम एक पर्टिकुलर वेवलेंथ लो तो पैटर्न ऐसा बनेगा, देखो इसके एकदम सामने, एकदम सामने वाला ये लिया है, एकदम सामने रेड स्पॉट, उसका थोड़ा सा ऊपर डार्क स्पॉट, रेड स्पॉट, मैं मान लो रेड लाइट है, समझ, समझने के लिए रेड कलर की लाइट एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की, यहाँ एक ब्राइट स्पॉट मतलब लाइट आएगी, यहाँ अंधेरा रहेगा, यहाँ लाइट आएगी, यहाँ अंधेरा, यहाँ लाइट, यहाँ अंधेरा, ऐसे चलता जाएगा ऊपर और नीचे तक। तुम बोलोगे सर होल तो दो ही थे, ये क्या हो गया? अगर दो ही होल थे तो इस तरीके का पैटर्न कैसे बन सकता? This is beyond common sense. समझ में आ रहा है अपन जो देखते हैं उसके हिसाब से, बट पैटर्न ये बनता है। But this pattern proves that light is a wave. ये पैटर्न तभी बन सकता है जब लाइट वेव है। अपन समझते हैं ऐसा कैसे, पहले मैं समझाता हूँ ये पैटर्न एक्चुअली दिखेगा कैसे। ठीक है, मैंने पेंसिल से बना, मतलब पेन से बनाया है, ठीक से इसको दिखेगा नहीं, इस तरीके से पैटर्न है ये, समझा? ऐसा इंटेंसिटी मैक्सिमम है एकदम सामने, ठीक है, कम होती जाएगी, डार्क स्पॉट बढ़ेगा इंटेंसिटी मैक्सिमम, इस तरीके से डार्क स्पॉट, समझ में आ रहा है? तो ये इंटेंसिटी बढ़ रही है, रेड स्पॉट कम हो रहा है, dark spot, red spot, dark spot, एकदम ऐसा नहीं बनता, but this is the pattern. ऐसे लंबाई में देखेंगे तो इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। और ये स्लिट्स है पहली बात तो मैं जब बोल रहा हूँ एक डॉट, एक डॉट नहीं, ऐसे रेड लाइन आएगी, नीचे एक रेड लाइन, तो एक्चुअली ऐसा है, red line dark spot, red line dark spot, इस तरीके से, समझ में आ रहा है? सो बट अपन को ऐसा देखेंगे तब समझ पाएंगे इजीली। सो अब इसको अपन समझते हैं, why does this prove that this light source, uh, is a wave? तो देखते हैं कैसे। तो this pattern prove that light is a wave, अपन समझते हैं कैसे। तो मान लो मैंने ये जो डिस्टेंस लिया है एकदम सामने वाला लिया है, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस एग्जैक्टली बराबर है, और ये स्लिट जो है मतलब एकदम एकदम इस तरीके से है, ये जो पॉइंट है इसके मिडिल पॉइंट के एकदम यहाँ है, ये जो पॉइंट है इसके मिडिल पॉइंट के यहाँ है, सिमेट्रिकली बनाया, मतलब ये पॉइंट और ये पॉइंट एकदम सिम-, ये एकदम सिमेट्रिकल है इस तरीके से, ठीक है।
तो ये पैटर्न है। अब देखते हैं ये कैसे प्रूफ होता है, ठीक है, कि ये वेव है। अच्छा एक चीज़ और होना चाहिए, मैं क्यों नहीं बोला, अगर इलेवन में हो तो फिर उस उस पर बच्चों का दिमाग चलाता है कि मैं क्या बोल रहा हूँ, कि जो लाइट है वो सेम फेज में होना चाहिए, ठीक है। तुम्हें इतना टेंशन नहीं लेना, ठीक है, तुम लेकिन जो 12th वाले हैं उन्हें बोल रहा हूँ कि ऑब्वियसली लाइट फेज में होना चाहिए, ठीक है। बट यहाँ देखो अपन उस पर छोड़ दो, कैसे करेंगे देखो, लाइट यहाँ से यहाँ हिट की, फिर लाइट यहाँ से गई और यहाँ हिट किया, है ना, ये डिस्टेंस बराबर है, ये बराबर है, ये बराबर। अब मान लो लाइट आ रही है, मैंने लाइट भेजी, यहाँ से भी जाएगी और यहाँ से भी जाएगी। अब सेम फेज का मतलब सिर्फ ये होता है, देखो जब इसका ऊपर वाला पार्ट है, इसका ऊपर वाला पार्ट है, इसका नीचे, इसका नहीं, मतलब फेज में निकलना चाहिए। जब इसका ऊपर वाला पार्ट निकल रहा है, सारी लाइट सेम फेज में निकलना चाहिए इस तरीके, then we can have that source, ठीक है। सो इस तरीके सेम फेज में आ रही है। अब देखो अगर अपन ये पॉइंट बोलें, सेम फेज में लाइट निकल रही है, जितना डिस्टेंस यहाँ ट्रैवल करेगी वेव, उतना ही डिस्टेंस वेव यहाँ ट्रैवल करेगी। मतलब देखो यहाँ तक पहुँचते पहुँचते मान लो वेव का एक वेवलेंथ, दो वेवलेंथ, तीन वेवलेंथ, चार वेवलेंथ ट्रैवल कर लिया। सेम वेवलेंथ, सेम बात कर रहे हैं लाइट की, तो वो भी एक वेवलेंथ, दो वेवलेंथ, तीन वेवलेंथ और चार वेवलेंथ ट्रैवल करेगी। तो अगर जब सेम तरीके से निकल रही है, सेम डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है, तो इस पॉइंट पर जब इस वेव का नीचे वाला पार्ट आएगा, इसका भी नीचे वाला पार्ट आएगा। जब इसका ऊपर वाला पार्ट आएगा, इस, ये वेव आगे जाएगी। जब आगे खिसकेगी तब इसका ऊपर वाला पार्ट, तो इसका ऊपर वाला पार्ट, एकदम एक के ऊपर एक वेव सेट हो रही है। इसको बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। मतलब ये वन पॉइंट है, at one wave super impose हो रही है, एक के ऊपर एक आ रही है। ये देखो, इस एक वेव ऐसी आई तो दूसरी वेव ऐसी आई। ऐसे में होगा क्या, एड ऑन हो जाएगी वेव, मतलब वेव की अगर एक वेव ऐसी, एक वेव, नेट बड़ा हो जाएगा वेव, ठीक है। सो नेट रिजल्टेंट जो होगा वो डार्कर दिखेगा, समझ में आया, ठीक है। सो ये जब एक के ऊपर एक वेव आएगी सुपर इम्पोज। अब अपन एक काम करते हैं, थोड़ा सा ऊपर, इसको पॉइंट वन बोल दे रहा हूँ मैं, पॉइंट वन ये है। अब बात करते हैं अपन, ये जो सेकंड डार्क स्पॉट है, यहाँ देखो ये बना रहा हूँ मैं, ये वाला पॉइंट, ये यहाँ बात कर रहे हैं, इसको अपन नंबर टू बोलते रहे हैं। यहाँ आ रहा है डार्क स्पॉट। अच्छा यहाँ की अगर बात करें तो देखना एट टू हो क्या रहा है, ये डिस्टेंस देखो पिंक से जो बनाया मैंने, ये थोड़ा छोटा हो गया, ये थोड़ा बड़ा हो गया, सही बात है कि नहीं। तो ये देखो ये तो बराबर है, ये रेड वाला पार्ट तो दोनों सेम ट्रैवल करेगा, ये पिंक वाला पार्ट छोटा हो गया, ये पिंक वाला पार्ट बड़ा हो गया। कहने का मतलब यहां से जो वेव आएगी वो कम डिस्टेंस ट्रैवल करेगी, यहां से जो वेव आएगी वो ज्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करेगी। अब मतलब अब ये ये वेव थोड़ा सा आगे निकल जाएगी, ये वेव थोड़ी सी पीछे निकल जाएगी। अभी देख, देखो वेव दोनों बराबर थी, इस पॉइंट पर अगर मान लो ऐसा हो रहा है कि ये वेव इतनी पीछे निकल गई, ये वाली, कि इसका जब नीचे वाला पार्ट आ रहा है, इसका ऊपर वाला पार्ट आ रहा है, देखो ये आगे निकल गई वेव, ये वेव देखो पीछे रह गई, समझ में आया? मतलब इसका देखो एक लैम्डा बना, दो लैम्डा पूरा नहीं हो पाया, इसका देखो एक लैम्डा, दो लैम्डा और ये आगे निकल गया, तो ये वेव पीछे रह गई, ये वेव आगे रह गई, और ये इतना डिस्टेंस है, जब इसका ऊपर वाला पार्ट तो इसका नीचे वाला पार्ट आ रहा है, इसका जब इसका नीचे वाला पा-, नीचे वाला पार्ट आएगा, इस वेव का ऊपर वाला पार्ट आएगा, इसका ऊपर इसका नीचे। अगर मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड की भी बात करें, light is made of electric field and magnetic field, है ना, तो vectors will get cancel out, मतलब नेट वेव क्या हो जाएगी, जीरो, नथिंग, कैंसिल हो जाएगा वेव, वेव गायब हो गई। एनर्जी बट कंजर्व होती है, समझ में आ रहा है? तो ये यहाँ से गायब हो गई, वो कहाँ गई, यहाँ आई पूरी एनर्जी। तो इट्स नॉट लाइक कि एनर्जी गायब हो गई, वेव सब खत्म हो गया, एनर्जी बोल सकते हो अब यहाँ नहीं है, ये सारी यहाँ पर आई है, वो जो मैक्सिमम बन रहा है। इसमें कई क्वेश्चन आ सकते हैं, सर ये कैसे पता पड़ रहा है पहले से, भाई अभी आगे पढ़ेंगे, things are much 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 more complicated but we can still understand them. समझ में आया? सो यहाँ तक सो हो क्या रहा है, इस पॉइंट पर मिनिमा बन गया, मतलब कैंसिल हो गया वेव, डार्क स्पॉट, वेव एक, एक के ऊपर एक, मतलब अपोजिट टू सुपर इम्पोज हो गया, कैंसिल आउट हो गया। जब इसका ऊपर वाला पार्ट आएगा नीचे वाले का, इसका ऊपर वाला नीचे, ऊपर वाली वेव का नीचे वाला पार्ट, देखो इस तरीके से, ये ऊपर वाला पार्ट, ये नीचे वाला पार्ट, फिर जब इसका नीचे वाला पार्ट आएगा इसके ऊपर वाला पार्ट आएगा, कुछ भी देखो एकदम अपोजिट आएगा, wave will get cancel out. अब अगर मान लो थोड़ा और ऊपर जाएँ, अगर अपन थर्ड पॉइंट की बात करें तो अब थर्ड पॉइंट में वेव इतने आगे निकल जाएगी कि ये लैम्डा से आगे हो गई। अगर लैम्डा से आगे हो गई थर्ड पॉइंट में, सुपर इम्पोज अगेन, मतलब वेव इतनी आगे निकल गई, देखो पहले आगे निकल रही थी नीचे वाली वेव सपोज, है कि नहीं, अगर आगे निकल रही थी, अभी इतनी आगे निकल गई कि ये वाला पार्ट वापस यहाँ आ गया और पीछे वाला ने इसको मैच कर लिया, मतलब वेव वापस क्या हो गई, सुपर इम्पोज, क्या बन जाएगा, ब्राइट स्पॉट। थोड़ा और ऊपर देखें फोर्थ पॉइंट पे, अगर थोड़ा और ऊपर देखेंगे अपन फोर्थ, यहाँ मैंने बनाया नहीं फोर्थ पॉइंट, तो क्या होगा, वेव थोड़ा फिर आगे निकल जाएगी, फिर ये पैटर्न बन जाएगा डार्क स्पॉट, फिर आगे निकल जाएगी लैम्डा ब्राइट स्पॉट, फिर आगे dark spot bright spot same नीचे। This pattern can only be formed if light is a wave. ये पैटर्न बन ही नहीं सकता अगर लाइट वेव नहीं है। इसके वीडियोस हैं, मैं तुम्हें लिंक डाल दूँगा, वीडियोस नहीं डाल सकते, ठीक है, कॉपीराइट इश्यूज, सो अपन मैं लिंक डाल दूँगा, ठीक है, उस लिंक को देखने में टाइम भी बताया तो मैंने टाइम बता दूँगा, वहाँ देखना, मतलब सिंपल सिंपल एक्सपेरिमेंट हैं जिससे अपन प्रूफ, मतलब, मतलब सिंपल पानी में भी देख सकते हैं ऐसा पैटर्न, मतलब पानी में क्यों नहीं बनता, पानी में बना सकते हैं, मतलब वीडियोस हैं जहाँ सिंपल पानी में ये पैटर्न तुम्हें दिख सकता है नेट।
ठीक है, तो वो सारे लिंक डालूंगा, वो ज़रूर देखना इसके स्पेशली अगर समझना है, और मज़ा भी आएगा। ठीक है, तो सारे लिंक डालूंगा, लिंक जरूर ध्यान से देखना, और जितना टाइम बोला उतने देखना, बताया मैंने रीज़न क्यों, क्योंकि फिर वो टाइम पास हो जाता है बहुत लंबा। सो सुपर इम्पोज हो गया, तो समझ में आया ये पैटर्न कैसे बना? मतलब ये पैटर्न अपन ने समझा दिया, ये जो पैटर्न है रेड डार्क रेड डार्क, वो तभी बन सकता है जब लाइट वेव हो। Hence proof this pattern is formed because light is wave. समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? ठीक है, this proof again that light is a wave and this is called interference pattern. Now इसको अगर मैथमेटिकली सॉल्व करेंगे, जो कर सकते हैं फिजिक्स के अंदर करेंगे, तो एक्चुअली लैम्डा की इक्वेशन में तुम लैम्डा निकाल सकते हो प्रॉपरली। ये डिस्टेंस मेजर कर लो, कितना गैप आ रहा है दोनों के बीच में, इस ब्राइट और इस ब्राइट के बीच में कितना गैप है, and then you can determine lambda कितना होगा। अपन इस लाइट का वेवलेंथ निकाल सकते हैं सिर्फ इस पैटर्न को देख के, और अगर वो कर सकते हैं तो फिर पार्टिकल के लिए भी यही करेंगे। अगर पार्टिकल ने ये पैटर्न बना दिया तो अपन दो मैक्सिमा के बीच में डिस्टेंस निकालेंगे, नाप सकते हो, स्केल से नाप लो, ठीक है, नापो, फॉर्मूले में इक्वेशन, इक्वेशन में वैल्यू रखो उस डिस्टेंस की, लैम्डा निकाल लो, और वो लैम्डा पार्टिकल के लिए अगर de Broglie से मैच कर गया, de Broglie सही है, सही है, इसीलिए पढ़ रहे हैं अपन। आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं कैसे प्रूफ हुआ, मतलब इलेक्ट्रॉन के साथ क्या पैटर्न बनेगा अगर अपन सेम चीज करें तो। ठीक है, इलेक्ट्रॉन तो पार्टिकल है, बट अगर सेम एक्सपेरिमेंट करें तो क्या होता है, देखते हैं इलेक्ट्रॉन के साथ। Now this is proof that light is a wave. आगे देखते हैं। Now let us do that same experiment, repeat the same experiment, but this time not as source of light but source of electrons. ठीक है, so interference pattern of electrons. So अपन क्या कर रहे हैं, सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन लिया, वही डबल स्लिट, ठीक है, शीट लिया, दो होल्स दिख रहे हैं बट एक्चुअली दो स्लिट्स हैं, ठीक है, और पीछे अपना ऑब्जर्वेशन स्क्रीन है और सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब इसमें, ठीक है, अपन इस एक्सपेरिमेंट एक्चुअली अपन को और अगर बहुत चीज़ें समझना है तो ज़्यादा अच्छा समझना एक एक इलेक्ट्रॉन एक बार में डाल रहे हैं, मतलब अपन क्या, और पीछे मान लो अब इलेक्ट्रॉन तो दिखेगा नहीं तो क्या कैसे देखेंगे अपन, क्या कर रहे हैं, पीछे वाली स्क्रीन मान लो जिंक सल्फाइड की है, मान लो क्या करेंगे, जिंक सल्फाइड जब भी कुछ चीज़ हिट करेगा तो वहाँ शाइन आएगा, चमकेगा, है कि नहीं। This in this way we can determine electron कहाँ टकराया है इस स्क्रीन पे, वी कैन नॉट सी इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब अपन क्या कर रहे हैं, सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन में एक एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन फेंका, फिर अगला फेंका, फिर अगला फेंका, बिल्कुल फेंक सकते हैं एक एक electron, we, we have all those technologies now, ठीक है। अगला इलेक्ट्रॉन फेंका, अगला फेंका, ऐसे एक एक फेंक रहे हैं, और बहुत सारे फेंकने के बाद पीछे देख रहे हैं कहाँ कहाँ इलेक्ट्रॉन हिट किया।
अब देखो अगर particle है तो तुम्हें सिंपल ये लगेगा, अगर तुम फेंकोगे इस होल में चला जाएगा, यहाँ मैक्सिमम particle यहाँ हिट कर जाएंगे, मैक्सिमम particle यहाँ हिट कर जाएंगे, सामने जहाँ होल है, जहाँ होल आएगा वहीं से अच्छे से पास होगा ना, तो यहाँ वही जो अपन लाइट का अब सोच रहे थे कि सामने लाइट आएगी, यहाँ सामने लाइट, तो वैसा कुछ आना चाहिए, इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम यहाँ टकराने चाहिए, मैक्सिमम यहाँ टकराने चाहिए, है कि नहीं। तो ये this is what we are expecting, but the pattern observed is again this. सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन यहाँ टकराते हैं, फिर बिल्कुल नहीं टकराते, फिर टकराते हैं, फिर बिल्कुल नहीं टकराते, फिर टकराते हैं। मैं डार्क स्पॉट नहीं बना रहा हूँ क्योंकि टकराएगा नहीं वहाँ कुछ, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन यहाँ बाद में कर देते हैं, तो ये इस तरीके से पैटर्न तो हटा ही देता हूँ। सो ये पैटर्न बन गया, समझ में आ रहा है। मतलब इलेक्ट्रॉन्स एक बार यहाँ टकराया, मतलब फिर यहाँ नहीं टकराया, अगला इलेक्ट्रॉन फेंका तो यहाँ टकराया, मतलब यहाँ पर देखो ये जो बना रहा हूँ, ये जो पॉइंट है, इन पॉइंट पर इलेक्ट्रॉन कभी नहीं आता। अगर इलेक्ट्रॉन फेंकूंगा और दो स्लिट कर दूंगा तो ताज्जुब वाली बात है, सोचो ना, मतलब कौन बता रहा है इलेक्ट्रॉन को। अगर तुम्हें कुछ नहीं पता, देखेंगे इसके रीज़न है प्रॉपर, प्रॉपर समझ सकते हैं ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है, कि भाई ऐसा क्या है, किसने बोला, ऐसा क्या हो गया दो स्लिट में कि यहाँ नहीं। तुम देखो होल के सामने कुछ बोलो तो वो स्पेशल बात है क्योंकि होल है, यहाँ क्या था ऐसा स्पेशल कि यहाँ बिल्कुल नहीं टकराया, एक बार भी इलेक्ट्रॉन नहीं आया, सारे आए तो इन पॉइंट्स पे आए, यहाँ कभी नहीं आए, ऐसा क्या है, क्या रीज़न है, ठीक है। इसको अपन एक वीडियो देखते हैं कि एक्चुअली वो किस तरीके से पैटर्न है। देखना, ये बता दिया मैंने, ठीक है, मतलब इलेक्ट्रॉन यहाँ टकराए, देखा मैं डॉट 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 टकराए थे यहाँ, फिर बिल्कुल नहीं टकराया, फिर यहाँ डॉट डॉट टकराए थे, यहाँ यहाँ ही टकराए, यहाँ डॉट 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 यहाँ टकराए थे। इसको अगर पैटर्न देखें अपन, वीडियो दिखाता हूँ, तो ये इस तरीके से है, यस, ठीक है, तो ये पैटर्न दिख रहा है, ठीक है। सो इस तरीके से लाइट देखो, इलेक्ट्रॉन, एक एक इलेक्ट्रॉन मैं फास्ट किया है, फास्ट बताया, इसको इलेक्ट्रॉन टकरा रहा है, देखो यहाँ बिल्कुल नहीं टकरा है, व्हाइट है वहाँ बिल्कुल टकरा है, ब्लैक डॉट मतलब इलेक्ट्रॉन टकरा रहा है, तो इलेक्ट्रॉन हिट हुआ है, स्ट्राइक किया, इलेक्ट्रॉन स्ट्राइक किया, देखो यहाँ स्ट्राइक हो रहा है, यहाँ स्ट्राइक हो रहा है, यहाँ स्ट्राइक नहीं, कुछ पॉइंट्स आ रहे हैं बीच में जहाँ बिल्कुल स्ट्राइक नहीं हो रहा है। भाई ये pattern proves that electron is acting as wave, electron wave है यहाँ पे। और, और कैसे बता सकते हो, हमने अभी, अभी देखा वेव का सेम ऐसे ही पैटर्न बनता है, है कि नहीं। तो यहाँ पर electron is acting as wave, ठीक है। सो सेम पैटर्न है, बोल this proves wave particle duality in nature and also wavelength determined is in according with de Broglie equation. अब क्या करें, स्क्रॉल रखो और ये कोई भी दो में, ये मैक्सिमा ब्राइट का मैक्सिमा यहाँ पॉइंट, इसका और इसका अपन डिस्टेंस ले लेते हैं, ठीक है, ठीक है। इक्वेशन पुट करोगे हमारे पास लैम्डा निकल जाएगा, और वो लैम्डा वो एग्जैक्टली वही वैल्यू आती है जो कौन बोल रहा था, de Broglie.
समझ में आ रहा है? Hence proved that electron act as wave and electron act as wave and even we can even calculate the wavelength. तो अब अपन particle के वेव नेचर को अच्छे से बता सकते हैं कि भाई इसका वेव नेचर होता है जिसका लैम्डा ये होता है, जो de Broglie ने बताया। लेकिन सबसे बड़ा क्वेश्चन है सर ये वेव क्या वेव है? तो पानी में पता है वेव होता है, पानी की वेव होती है कि नहीं, ऊपर नीचे जाएगा। लाइट में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, इलेक्ट्रिक फील्ड की वेव और मैग्नेटिक फील्ड, ये कौन सी वेव है, क्या है ये, नहीं पता अभी, पढ़ेंगे आगे, बट ये पता है अब कि ये वेव है। ठीक है, बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है, मैं बोल रहा हूँ ये, ये वाला पार्ट जिसको नहीं पढ़ाते because बच्चों को समझ में नहीं आता। ठीक है, it becomes complicated. But अगर मैं जो बोल रहा हूँ ट्रस्ट मी, जैसे मैंने समझा था मैं वैसे ही समझा रहा हूँ, तो शायद तुम्हें भी समझ में आ जाएगा। और you can see this world in again, मतलब मुझे तो ऐसे लगता है, I love this experiment because जब मैंने ये समझा था मुझे तो बड़ी फील आई थी, आई, I loved it. मैंने कहा वाओ ऐसा भी होता है नेचर में यार, मतलब अपन सोचते नहीं है। ठीक है, so this is interference pattern of electron, hence proof light is a wave. तो अब अपन क्या करेंगे, पहले सवाल करके वो जो अपनी एक इक्वेशन थी उसको समझ लेते हैं कैसे करना है। वो तो बहुत सिंपल चीज़ है, बट ये समझना बड़ी चीज़ थी, तो इसको अपन ने समझ लिया है। अपन वो सवाल करते हैं फिर आगे बढ़ेंगे, तो सवाल चालू करेंगे अभी। बट ये समझ में आ गया होगा, नहीं आया तो वापस देखो, समझ में आएगा। ठीक है, question number one, a proton mass 1.66 into ten raise to minus twenty seven K G, mass लिख दिया मैंने, is moving with is better but you know, मैंने बताया था mass of proton electron neutron ज़्यादा अच्छा याद रहो, कई बार नहीं देते एग्जाम्स वगैरह में। ए प्रोटॉन, या पूछ लेते हैं, mass of this is moving with kinetic energy 5 into ten raise to minus seven twenty seven joules. What is the wavelength of proton? अब क्वेश्चन ये है, अब देखो जब भी तुमसे कोई particle की वेवलेंथ पूछ रहा है, जिसने कुछ नहीं पढ़ा वो तो कहेगा ये क्या है, वेव कहाँ से आई, पर तुमने पढ़ लिया है, अब से हमेशा याद रखोगे particles are not just particle, they are also wave. तो अब से कभी भी तुमसे कोई particle का वेवलेंथ पूछ रहा है तो एक ही रास्ता है निकालने का, M V is equal to H by lambda de Broglie's equation. तो निकालते हैं अपन, सिंपल है फॉर्मूला, इक्वेशन ही बड़ी सिंपल है। तो answer is this 1.62 into ten raise to minus seven metres, ठीक है, और छोटी आ रही है देखो ten raise to minus seven metres, ठीक है। सो मतलब विजिबल भी आसपास ही होती है, अपन बोल सकते हैं पैटर्न बिल्कुल दिख सकते हैं इसके अपन को, क्योंकि विजिबल के पैटर्न दिखते हैं अपन को, इंटरफेरेंस तो इसके भी दिख सकते हैं।
M V is equal to H by lambda लगा दो। अब इस, इस, इस फॉर्मूले को मैं एक और टर्म में लिख देता हूँ जो एग्जाम्स में हेल्प करते हैं, ठीक है। कर तो सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। के ही पता है, के E half M V square कर दो, एम पता है, वी निकाल लो, वी को यहाँ रख दो, एम पता है, वी पता है, एच पता है, लैम्डा निकाल लो। बट मैं इक्वेशन फॉर्मूला बना देता हूँ। के ई होता है half M V square, lambda H by M V होता है। के ई इज एम से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दे रहा हूँ इसको, तो एम वी का whole square divided by two M हो गया, ठीक है, इज इक्वल टू, तो एम वी को बोल सकते हैं अपन root two M K E, M V है टू यहाँ गया, एम यहाँ गया, रूट हो गया, तो root two M K E formula बन गया एम वी का। मतलब इसी फॉर्मूले को अपन ऐसे लिख सकते हैं lambda is equal to H by root two M kinetic energy. अब देखो इसके अंदर काइनेटिक एनर्जी पता है कितना है, five into ten to minus twenty seven, M पता है कितना है, one point six six ten to power minus twenty seven, H हमेशा पता है अपन को, तो six point six ten to power minus thirty four रख दो यहाँ पर, सीधे सॉल्व कर दो, आंसर आ गया, दैट्स इट। लैम्डा वन पॉइंट कुछ नहीं है, इतना आसान है, सवाल ऐसे ही आएंगे, ठीक है। सो ये आ गया अपना वेवलेंथ ऑफ प्रोटॉन। तुम प्रोटॉन की वेवलेंथ निकाल सकते हो भाई, ये प्रोटॉन का वेवलेंथ इतना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन मैं क्यों करा रहा हूँ, पंद्रह मिनट के अंदर, पंद्रह बीस मिनट के अंदर समझ में आएगा इसका रीज़न मैंने क्यों कराया, ठीक है। सवाल अब तो करने की जरूरत तो है नहीं, एक ही सवाल से सब हो जाना चाहिए, क्योंकि हर बार वही करना है। अगर क्वेश्चन है उस de Broglie equation पे तो वो करना वही चीज़ है, बट एक कॉन्सेप्ट है, ठीक है, इसके अंदर छुपा हुआ जो बताऊंगा मैं थोड़ी देर में। सो अपन क्वेश्चन करते हैं, what is the de Broglie wavelength of electron. इसने बोल ही दिया डी ब्रॉगली की भाई वेवलेंथ, और वेवलेंथ पूछेगा इलेक्ट्रॉन के तो ही एक ही रास्ता है, de Broglie's wavelength for an electron in the inner most orbit of hydrogen atom. तो वो बोल रहा है हाइड्रोजन एटम के अंदर जो इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, अब अभी अभी अपन ने पढ़ा इलेक्ट्रॉन तो particle भी हो सकता है, वेव भी हो सकता है। अगर वो वेव है, वो इलेक्ट्रॉन जो हाइड्रोजन एटम में घूम रहा है, तो उसकी वेवलेंथ बताओ कितनी है, तो उसकी वेवलेंथ निकालते हैं अपन। आंसर इज, पहले ट्राई कर लो, ठीक है, ट्राई करो सब लोग, ठीक है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन यूज़ कर लेना, ठीक है, सब ये सब पता है, सब निकाल सकते हैं अपन, क्योंकि फॉर्मूला पढ़ा अपन ने वी का, याद है अभी बताया था फर्स्ट ऑर्बिट में, वी पता है अपन को, एम पता है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन सब पता है, सॉल्व करो आंसर, कुछ देने की जरूरत नहीं है, सब पता होना चाहिए, सॉल्व करो, इसका आंसर आएगा three point three four into ten raise to power minus ten metres, ठीक है। So M V H by lambda होता है, बहुत आसान है, लैम्डा निकालना, एच बाई एम वी करना, दैट्स वी कहाँ से आएगा, फॉर्मूला था याद है, two point one eight ten raise to power six into Z upon N. What is Z? One, hydrogen. What is N? First orbit one, that's it, first orbit, that's it, solve कर लो। तो वी आ गया, वी को यहाँ रख दो, lambda is equal to six point six ten raise to power minus thirty four divided by nine point one ten raise to power minus thirty one K G. सब एस आई में रखेंगे तो एस आई में आंसर आएगा, मीटर्स में आएगा two point one eight ten raise to power six, lambda निकाल लो, सॉल्व कर दो, ये आंसर आता है सवाल में। क्या कुछ नहीं, इसका सवाल बहुत सिंपल होते हैं, बस एक ही क्वेश्चन याद रखो, M V is equal to H by lambda. But समझो, सम, समझा दिया मैंने कि हर particle का वेव नेचर है, ठीक है, और उस वेव नेचर का वेवलेंथ निकाल सकते हैं इस तरीके से, तो जो निकाल रहे हैं अपन। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन बहुत सिंपल है, करना वही है, but there is a concept to learn, ठीक है। So calculate the wavelength of a cricket ball of mass 100 grams travelling at a speed of 35 metre per second. तो ये इसकी स्पीड है, ठीक है, 100 ग्राम क्रिकेट बॉल है मास। सॉल्व करो जरा, निकाल के देखो इसका वेवलेंथ कितना आ रहा है और जरा उसको वैल्यू को जरा देखो ध्यान से। इसका आंसर आएगा 1.89 point eight nine into ten raise to power minus thirty four metres. कैसे आएगा वो तो बहुत आसान है, M V H by lambda होता है, H lambda is equal to H by M V, H six point six three ten raise to power minus thirty four divided by zero point one into thirty five is equal to one point eight nine ten raise to power minus thirty four metres. अब देखो इसमें नोट करने वाली चीज़ है, wavelength of cricket ball is so small that its wave nature will not be appreciable. Ten raise to, अभी देखो मैंने बताया था वैल्यूज को, देखो एंगस्ट्रॉम में था ten raise to power minus ten, ठीक है, ten raise to power minus seven, ten raise to power minus, इस तरीके से। तो तुम्हें वेव पैटर्न, तुम्हें वो इंटरफेरेंस पैटर्न दिखेगा, समझ में आया, मतलब उसका वेव नेचर अप्रिशिएबल होगा। ये इतनी छोटी वेवलेंथ यार, ये एटम से भी छोटी है, मतलब समझ में, it is so small wavelength that it can has no physical meaning that we can use, समझ में आ रहा है। So this thing, this massive thing will behave as particle, it will have though all nature, it will have, उसका वेव नेचर भी होगा, इसका पार्टिकल नेचर भी है, बट इसका वेव नेचर ऑब्जर्वेबल नहीं होगा, अप्रिशिएबल नहीं होगा, इसका पार्टिकल नेचर ही होगा जिसको अपन स्टडी करते हैं, but it will have wave nature. तो हर चीज का वेव नेचर पार्टिकल, पहली बात तो पार्टिकल के लिए यूज करना चाहिए। एनीवेज, तुम्हें समझ, तो तुम्हें याद क्या रखना है, for massive object only particle nature is observable या ऑब्जर्व्ड। इसीलिए, इसीलिए अपन लोग ने कभी बात नहीं किया है इसके बारे में, क्योंकि छोटे पार्टिकल्स को देखा ही नहीं अपन ने। तुम, तुमने कभी घर पे बैठ के क्या कभी एटम देखा हो, ये एटम मिल गया, कभी बात ही वहां तक कुछ किया ही नहीं अपन ने। अपन बड़ी बड़ी चीज़ों की बात करते थे बस, है कि नहीं, इसलिए कभी पता नहीं पड़ा। बट जब साइंटिस्ट लोगों को छोटे पार्टिकल मिले, स्टडीज़ की, तो नई नई ऑब्जर्वेशन हुई। और क्योंकि नेचर में अब हर चीज़ पार्टिकल से ही बनी है, सेम एटॉमिक पार्टिकल से, तो अगर वो चीज़ एटम से एटम पे लग रही है तो हर चीज़ पे लगना चाहिए। बट वो खुद ही बता रहा है, रिजल्ट बता रहा है कि वो बड़ी बड़ी चीज़ों पर ये ये ऑब्जर्वेशन देखी नहीं जाती, that it has wave nature. तो it sets you know with all our observations. And this was de Broglie's equation, इतनी सिंपल, बट वो समझने वाला पार्ट बड़ा था। इसके बाद मुझे याद है मैंने एक चीज़ पहले बोला था बोर्स मॉडल के अंदर, M V R is equal to N H upon two pi, ये उसने बोला था, मुझे पता नहीं, बट यूज़ करो आंसर आता है। मैंने बोला था पता पड़ेगा, तो समय आ गया है। Why M V R is equal to N H upon two pi, तो अपन को पता भी पड़ जाएगा कि भाई वो बोर्स मॉडल क्यों था, ठीक है, उसको समझते हैं अपन।